नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 30 अगस्त मंगलवार शाम सवा सात बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान हाईकोर्ट जोधपुर ने राजस्थान जुडिशियल सर्विसेज आरजेएस का परिणाम आज जारी कर दिया है। प्री और मुख्य परीक्षा के बाद हुए साक्षात्कार के आधार पर 120 अंकों के लिए ये परिणाम जारी किया गया है। आपको बता दें कि 30 अप्रैल और 1 मई को मुख्य परीक्षा का आयोजन किया गया था और उसके बाद 20 से 27 अगस्त तक इंटरव्यू हुए थे। साक्षात्कार खत्म होने के बहत्तर घंटे के भीतर ही राजस्थान हाईकोर्ट प्रशासन ने ये परिणाम जारी कर दिया है। इस बार आरजेएस की टॉपर अंजलि जानू रही, वहीं दूसरे स्थान पर दिशना गोलेच्छा और तीसरी रैंक पर महावीर सैनी ने कब्जा जमाया है। हाईकोर्ट प्रशासन ने 120 पदों पर चयनित परीक्षार्थियों की सूची के साथ इंटरव्यू में शामिल हुए विद्यार्थियों के विषयवार अंक और इंटरव्यू के अंक भी वेबसाइट पर अपलोड कर दिए हैं। 120 पदों के लिए तीन सौ छियासठ अभ्यर्थियों को इंटरव्यू के लिए बुलाया गया था। मुख्यमंत्री ashokgehlot ने कहा कि किसानों के लिए प्रदेश में अलग से बजट बनेगा। कृषि के लिए बजट भी दोगुना कर दिया गया है। ये बात उन्होंने जोधपुर में पत्रकारों से बात करते हुए कही। उन्होंने कहा कि राजस्थान मेडिकल के तौर पर पूरे देश में मॉडल बन चुका है। वे प्रधानमंत्री से भी मांग करते हैं कि मेडिकल वाला मॉडल पूरे देश पर लागू करे ताकि आम जनता को इसमें फायदा हो। मुख्यमंत्री ने विश्व में पर्यावरण पर चिंता जताई और कहा कि ग्लोबल वार्मिंग के असर से पूरी दुनिया में पर्यावरण संतुलन बिगड़ गया है। उन्होंने पर्यावरण और प्रदूषण को लेकर बच्चों को जागरूक करने की जरूरत बताई। उन्होंने कहा कि कॉलेज स्तर पर तो पर्यावरण सुरक्षा को लेकर जागरूक किया जाता है, लेकिन स्कूली बच्चों में भी बचपन से ही पर्यावरण और प्रदूषण की जानकारी दी जाए। पंजाब के पूर्व सीएम कैप्टन अमरिंदर सिंह ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। उनके साथ उनके बेटे रणिंदर सिंह भी थे। कैप्टन ने कहा कि पीएम नरेंद्र मोदी के साथ अच्छी मुलाकात हुई। पंजाब के साथ जुड़े अलग-अलग मामलों पर चर्चा की। इस दौरान राज्यों और देश की सुरक्षा के लिए मिलकर काम करने का संकल्प लिया। ये हम दोनों के लिए हमेशा प्रमुख विषय रहा है और आगे भी रहेगा। वहीं कैप्टन अमरिंदर सिंह की इस मुलाकात को उनकी पार्टी पंजाब लोक कांग्रेस को भाजपा में मर्ज करने से भी जोड़कर देखा जा रहा है। जयपुर के सवाई मानसिंह अस्पताल में ओपीडी में मरीजों की संख्या 11,000 पार हो गई है। इसमें ज्यादातर मरीज मौसमी बीमारियों से पीड़ित हैं। चिकित्सकों ने बताया कि ओपीडी में गत माह 8 से 9,000 तक मरीज आ रहे हैं। अगस्त में ये संख्या 11,000 पार पहुंच गई। इन मरीजों में 60% मरीज सर्दी, जुकाम, बुखार, उल्टी, दस्त, खांसी, एलर्जी, डेंगू, निमोनिया, सीने में दर्द और स्वाइन फ्लू से पीड़ित हैं। ओपीडी का समय शुरू होने से खत्म होने तक धन्वंतरी ब्लॉक में भीड़ रहती है। छुट्टी के दिन महज 2 घंटे चलने वाली ओपीडी में भी 3,500 मरीज पहुंच रहे हैं। भीड़ के कारण मरीजों को रजिस्ट्रेशन, डॉक्टर को दिखाने और फिर जांच कराने व दवा लेने के लिए कतारों में कई घंटे जूझना पड़ रहा है। राजस्थान में रीट 2022 परीक्षा सम्मिलित हुए राज्य के लाखों अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण अपडेट है। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा 2022 के परिणामों की घोषणा कभी भी कर सकता है। मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि आरबीएससी रीट 2022 रिजल्ट की घोषणा आज या कल में कर सकता है। हालांकि बोर्ड ने आधिकारिक तौर पर परीक्षा परिणाम घोषित करने को लेकर कोई तिथि जारी नहीं की है।
cmashokgehlot का दूसरे दिन भी जोधपुर में दौरा रहा। मंगलवार को उन्होंने पद्मश्री कैलाश सांखला स्मृति वन में वन महोत्सव में हिस्सा लिया और लवकुश वाटिका का शिलान्यास किया। यहां उन्होंने वाटिका का निरीक्षण भी किया। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि कैलाश वन को टूरिस्ट देखने आएंगे तो लोगों की भागीदारी बढ़ेगी। प्रदेश के हर जिले में लवकुश वाटिका बनाई जा रही है। उन्होंने कहा कि पर्यावरण को लेकर आज पूरी दुनिया में चिंता है। अब कई मशीनें आ गई हैं, इसलिए पेड़ को काटे नहीं, उन्हें शिफ्ट करेंगे। उन्होंने वन विभाग के कर्मचारियों को कहा कि हमारी कई शिकायतें रहती हैं, लेकिन आपका फर्ज है वन की रक्षा करना। मंच से संबोधन के दौरान उन्होंने जोधपुर की सड़कों के बारे में कहा कि मुझे पता है कि सड़कें टूटी हुई है, इसके लिए अलग से बजट दिया जाएगा। राजस्थान में कोरोना के दो साल तक सरकारी नौकरियों के लिए परीक्षाएं समय पर नहीं हो पाई तो cmashokgehlot ने युवाओं के लिए राहत की घोषणा की थी। बूंदी जिले में एक सभा में 30 जुलाई को उन्होंने कहा था, आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं में अधिकतम आयु सीमा में दो साल की छूट देंगे, लेकिन कार्मिक विभाग की सुस्ती के कारण युवा निराश हैं। घोषणा के करीब एक महीने बाद भी विभाग अधिसूचना जारी नहीं कर पाया। ऐसे में प्रदेश में नई भर्तियों पर अघोषित रोक लग गई है। भर्ती एजेंसियां अधिसूचना का इंतजार कर रही हैं। इससे सतासठ हजार से अधिक पदों की भर्तियां अटक गई है। तिरुपति बालाजी और शिरडी साईं बाबा के यात्रियों को राहत पहुंचाने के लिए रेलवे ने दो सुपरफास्ट स्पेशल ट्रेनें शुरू की थी, लेकिन इनके संचालन में मनमर्जी से चलते यात्री परेशान हो रहे हैं। ट्रेन का यहां स्टॉपेज टाइम 10 मिनट का है, लेकिन इसे सिर्फ 5 मिनट बाद ही रवाना किया जा रहा है। जयपुर स्टेशन पर ट्रेनों का दबाव देखते हुए जयपुर के उपनगरीय स्टेशन ढेहर के बालाजी से इन्हें संचालित किया जाता है। ऐसे में इसी हिसाब से ट्रेनों का विभिन्न स्टेशनों पर शेड्यूल और स्टॉपेज तय किया गया है, लेकिन जयपुर स्टेशन पर इन्हें तय स्टॉपेज के हिसाब से नहीं रोका जाता है। हालांकि ट्रेन जाती तो अपने डिपार्चर के समय ही है, लेकिन लेट होने के कारण इसे हॉल टाइमिंग से जल्दी रवाना कर दिया जाता है। बैंक मैनेजर कॉन्ट्रैक्टर बनकर लोगों से ठगी करने के आरोप में कोटा जिले की ग्रामीण पुलिस ने अंतर्राज्यीय ठग पति पत्नी को गिरफ्तार किया है। ठगी के दोनों आरोपी जैसलमेर के सम कस्बे में रह रहे थे। इनके खिलाफ मोड़क व रामगंज मंडी में मामला दर्ज है। आरोपियों के खिलाफ 11 स्टैंडिंग वारंट जारी किए गए थे। आरोपियों से पूछताछ में ठगी के मामलों का खुलासा हो सकता है। आरोपी रंग रूप बदलकर लोगों से ठगी करते थे। आईपीएस, बैंक अधिकारी, कॉन्ट्रैक्टर, बड़ा ठेकेदार, सीबीआई अधिकारी बनकर लोगों को झांसे में लेते, फिर नौकरी लगाने, काम दिलाने की बात कहकर लोगों से रुपए ऐंठते और ऐंठ कर फरार हो जाते। आरोपी के खिलाफ जयपुर, यूपी के गोरखपुर, झुंझुनू समेत कोटा जिले में कई धोखाधड़ी के मामले दर्ज हैं। डूंगरपुर के झिंझवा सीनियर स्कूल के दो टीचर्स के तबादलों से नाराज ग्रामीणों और स्टूडेंट्स में आक्रोश है। टीचरों के तबादलों से नाराज स्टूडेंट्स और ग्रामीणों ने मंगलवार को स्कूल के गेट पर ताला लगा दिया और दोनों टीचर्स का तबादला निरस्त करने की मांग की है। बिछीवाड़ा पंचायत समिति के ग्राम पंचायत झिंझवा के सीनियर सेकेंडरी स्कूल के दो टीचर्स के तबादले और उन्हें रिलीव किए जाने के बाद स्टूडेंट्स और ग्रामीणों में आक्रोश है। मंगलवार को स्टूडेंट्स जब स्कूल पहुंचे और उन्हें टीचर्स के रिलीव होने का पता चला तो स्टूडेंट्स ने स्कूल के गेट पर ताला लगा दिया।
sriganganagar जिले के घड़साना वकील मंडल के पूर्व अध्यक्ष विजय सिंह मामला तूल पकड़ता जा रहा है। मामले में सभी दोषी पुलिसकर्मियों को बर्खास्त करने की मांग को लेकर सिरोही में बार एसोसिएशन ने नारेबाजी कर प्रदर्शन किया और मुख्यमंत्री के नाम का कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा। मुख्यमंत्री के नाम सौंपे गए ज्ञापन में बार एसोसिएशन ने बताया कि कुछ समय पहले घड़साना में बढ़ रहे नशे को लेकर विजय सिंह झोरड़ ने आंदोलन किया था। आंदोलन के दौरान पुलिस ने विजय सिंह झोरड़ को काफी पीटा था और झूठे मुकदमे में फंसाकर लगातार मानसिक और शारीरिक रूप से प्रताड़ित किया। पुलिस प्रताड़ना से परेशान होकर उन्होंने 29 अगस्त की सुबह अपने घर में फंदे से लटककर सुसाइड कर लिया। अजमेर के कृष्णगंज थाना क्षेत्र में सोने की ईंट सस्ते में देकर ठगी की कोशिश की गई। पीड़ित को आरोपियों ने बताया कि वे मजदूर हैं और मजदूरी के दौरान खुदाई के दौरान ये मिली है। इसके लिए पीड़ित से 5 लाख रुपए मांगे, लेकिन ठगी का एहसास होने के कारण पीड़ित ने नहीं दिए। पुलिस मामले की जांच में जुटी है। धोखाधड़ी के आरोप में कुछ लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कर पुलिस जांच में जुटी हुई है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।